हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जेपी पावर पे। स्टॉक काफ़ी अच्छे रिटर्न यहाँ पे अब दे रहा है। इसने अपने कुछ टाइम पहले ही बावन वीक का हाई बनाया था, अब इसका मूव जा रहा है बावन वीक के हाई की तरफ। क्या ये अपने बावन वीक के हाई को हिट करके एक न्यू बावन वीक का हाई बनाएगा या नहीं? क्या बाइंग का मूवमेंट है यहाँ पे? और भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें स्टॉक के बारे में जो हम पूरी डिटेल से जानने वाले हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपने इसमें अपनी पोजीशन बना रखी है तो वीडियो को पूरा जरूर देखना। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। बात करें जेपी पावर पे, आप सभी को पता ही है कि ये पावर सेक्टर से रिलेटेड ये कंपनी है और जैसे ही आप आर पावर में मतलब रिलायंस पावर में गिरावट देखते हैं, सेम ऐसा ही थोड़ा मूवमेंट इसमें हमें देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कंपनी पे। कंपनी पे बीस हजार करोड़ का यहाँ पे कर्ज है, जिसको लेके कंपनी पे आप दबाव देख सकते हैं, आने वाले टाइम में आपको देखने को भी मिलेगा। उस पर डिस्कशन चल रहा है, जैसी अपडेट आएगी हम आपके साथ शेयर कर देंगे। यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं, इसने अब तक एक साल में 240% का अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पे दे दिया। इतने अच्छे जब स्टॉक रिटर्न दे देता है तो फिर गिरावट की संभावनाएं बन जाती हैं, तो ध्यान से इन्वेस्टमेंट करना। और जहाँ पे अभी पॉजिटिविटी की बात है फ्राइडे को, वो हुई थी जो एन एस बी एस ई की तरफ से अपडेट आती है या फिर ब्रोकरेज हाउस की तरफ से इन पे अपडेट दी जाती हैं, बाइंग या सेलिंग की सलाह दी जाती है, जिसकी वजह से स्टॉक में आपको मूवमेंट देखने को मिल रहा है। और अभी इसका 5% के सर्किट से अब ये 10% के सर्किट में चला गया। मतलब जब भी इसमें सर्किट लगेगा, पहले 5% का लगता था, लेकिन अब इसमें 10% का अपर सर्किट आपको देखने को मिल जाएगा। बात करें अब मूवमेंट की, यहाँ पे अगर स्टॉक में गिरावट देखने को मिली तो 18 का यहाँ पे सपोर्ट आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पे जब स्टॉक इस लेवल में था तो मैंने आपको बताया था कि सपोर्ट जोन पे है भाई, यहाँ से रिकवरी हमें देखने को मिले तो आप पोजीशन अपनी शॉर्ट टर्म के लिए बना सकते हो। लॉन्ग टर्म के लिए अभी बाइंग मत करना, स्विंग के पर्पज से आप यहाँ पे बाइंग कर सकते हो, क्योंकि लॉन्ग टर्म में ऑलरेडी स्टॉक ने इतने अच्छे रिटर्न दे दिए हैं तो थोड़े से रिटर्न कम आपको मिल सकते हैं। जैसे ही डीप आएगा आप बाइंग कर सकते हो। फिलहाल तो शॉर्ट टर्म के लिए स्विंग के लिए आप यहाँ पे नज़र बना के रख सकते हो। और हमारा नेक्स्ट टारगेट वही इसके बावन वीक के हाई को हिट करने का, जो कि 28 का यहाँ पे रहने वाला है। अगर स्टॉक में गिरावट देखने को मिली तो फिर ये इसी जोन में आके यहाँ पे सपोर्ट ले सकता है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, इस वीडियो का motive only for education purpose है। मैं किसी को पर्सनल रिकमेंड नहीं करती हूँ कि आप इस स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में।